आज हम अपने किचन में बनाएँगे हरियाणा की ट्रेडिशनल और अलवर की मशहूर खालिस दूध से बनी मुँह में घुल जाने वाली मिठाई। हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का HOME MEAL OP पर। और आज अपने किचन में हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी मिठाई, जिसे बनाना है तो थोड़ा मेहनत का काम पर मुश्किल नहीं है और स्वाद के लिए तो हम सब कुछ करने को तैयार हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। आप सोच रहे होंगे कि मैंने आपको इस मिठाई का नाम तो बताया ही नहीं, तो चलिए बताती हूँ। हम बात कर रहे हैं milk cake की। इसे बनाना थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग तो है, पर बहुत टेस्टी बनती है। इसे बनाने के लिए बहुत ही कम चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तो चलिए शुरू करें। इसे बनाने के लिए हमने लिया है ढाई किलो फुल क्रीम मिल्क, क्योंकि उससे जो milk cake बनता है वो बहुत ही सॉफ्ट बनता है। इसके अलावा हमें चाहिए एक नींबू का रस, लगभग one table spoon one table spoon देसी घी, एक कप चीनी। अब एक भारी तले की कढ़ाई लेंगे और इसे घी की सहायता से ग्रीस कर लेंगे, क्योंकि जब घी की सहायता से इसे ग्रीस करेंगे तो जो दूध है वो उबालते समय तली में चिपकेगा नहीं। तो इसे अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं चारों तरफ से। और अब इसमें दूध को डालकर गैस पर उबलने के लिए रख देते हैं। दूध को उबलने के लिए गैस पर रख दिया है। उबाल आने तक हम गैस का फ्लेम है वो हाई रखेंगे, जिससे कि दूध जल्दी से उबल जाए। और इसको बीच में से एक आध बार स्पैचुला की सहायता से चला देंगे ताकि कि दूध तली में लगे नहीं। दूध में उबाल आ चुका है। इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसको इस तरह से अच्छी तरह साइडों से भी स्क्रैप करते रहेंगे बीच-बीच में, और इस तरह नीचे तली पर भी अच्छे से चलाएँगे जिससे कि दूध तली में चिपके नहीं। और इसी तरह इसे तब तक पकाते रहेंगे जब तक कि ये गाढ़ा होकर वन बाई टू अर्थात आधा नहीं रह जाता। देखिए जो दूध है वो गाढ़ा होकर लगभग आधा रह गया है और इस प्रोसेस में हमें लगभग 40 से 45 मिनट का समय लगा है। चूँकि टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है तो इसमें आप एक गैस पर दूध को उबलने के लिए रखकर साथ-साथ अपना किचन का दूसरा काम भी निपटा सकते हैं। दूध काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। इस स्टेज पर इसमें ऐड करेंगे हम नींबू का रस। हमने एक टेबलस्पून नींबू का रस लिया है। इसमें हम इतना ही पानी ऐड करेंगे।
क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा रस यूज़ नहीं करना है, हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा रस यूज़ नहीं करना है, नहीं तो दूध में दाने बनने के बजाय उसका पनीर बन जाएगा। अब इस जूस को धीरे-धीरे करके दूध में ऐड करेंगे। नींबू के रस को एक ही जगह नहीं डालना है, इसको थोड़ा-थोड़ा करके इस तरह से फैलाते हुए चारों तरफ फिर इसमें मिक्स करना है ताकि सब जगह एक समान दाने बने, जो कि milk cake का असली टेक्सचर होता है। अब बचे हुए रस को भी हम इसी तरह से इसके अंदर डालकर मिक्स कर देंगे। ये देखिए, नींबू डालने से इसमें हल्के-हल्के दाने बन चुके हैं, जो कि मलाई के नहीं हैं बल्कि इसमें नींबू डालने से बने हैं। यदि आपके पास नींबू का रस ना हो तो आप इसकी जगह पर एक चुटकी टाटरी या एक चुटकी फिटकरी का भी यूज़ कर सकते हैं। नींबू का रस हमने डाल दिया था और इसमें दाने भी बन गए हैं। अब इस स्टेज पर इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून देसी घी, जो इसे बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बनाएगा। और अब इसे 10 से 15 मिनट तक पका लेंगे। मिश्रण है वो काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। चीनी को हमने इसी तरह फैलाकर डालना है। चीनी डालने के बाद जब वो पिघलती है तो उसमें से बहुत छींटे उछलने लगते हैं, इसलिए हम कढ़ाई को एक प्लेट की सहायता से एक साइड से ढक लेंगे और सावधानीपूर्वक एक साइड से चलाते हुए जमने वाली कंसिस्टेंसी तक पका लेंगे। मिश्रण है वो जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ चुका है। इस स्टेज पर गैस को बंद कर देंगे और अब इसे जल्दी से उस बर्तन में डाल देंगे जिसमें कि हमें इसे जमाना है। इसे जमाने के लिए मैंने एक भगोनी ली है छोटी, जिसे मैंने घी लगाकर ग्रीस कर लिया है। अब इस मिश्रण को इसके अंदर डाल देंगे। मिश्रण को हमने इस भगोनी में डाल दिया है। अब इसे टैप कर लेंगे ताकि इसमें ये सारा एक समान फैल जाए। ऊपर से इसे चम्मच की सहायता से इस तरह दबाकर एक समान फैला देंगे। अब इसे ढककर और एक गर्म कपड़े में लपेटकर आठ से दस घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। लगभग आठ घंटे हो चुके हैं और मिक्सचर को चेक कर लेते हैं। देखिए मिक्सचर अच्छे से सेट हो गया है। अब हम एक छुरी लेंगे और उसकी सहायता से इसको साइडों से छुड़ा लेंगे। अब 10 सेकंड के लिए इसे गर्म करेंगे और फिर इसको डिमोल्ड कर लेंगे।
अब एक प्लेट इस पर रखेंगे और इसको इस तरह से उल्टा करके यहाँ से हल्का थपथपाएंगे और इसको बाहर निकाल लेंगे। मिक्सचर को डीमोल्ड करके हमने पीसेस में कट कर लिया है। देखिए कितना बढ़िया दानेदार milk cake बनकर तैयार हुआ है। ये बहुत ही टेस्टी बना है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और यदि रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें तथा बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you.